और क्लास नर्सरी सब्जेक्ट इंग्लीज बच्चो आज हम लोग फिर से क्या करेंगे फर्स्ट उनिक टेस्ट का रिपिजन करेंगे बच्चो ध्यान से देख iyini mean bipartisan क्या पराती है असका मतलब होता है बच्चो रहा गोला करना है. से मिंस क्या होता है बच्चो — एक जैसा बच्चो देखो यहां प्लिट attend you इह कौन सा लेटर है डी है ना तो हम क्या करेंगे लाइन के इधर देखेंगे कौन सा डी है बच्चो देखो यह डी है नहीं यह regulate है नहीं बच्चो यह Дी है हाँ तिसको क्या करेंगे बच्चो सर्कल करेंगे ऐसे करके हम इस दी को सर्कल करेंगे बच्चो देखो ये कौन सा लेटर है एल फोर लेम्प बच्चो देखो ये एल है नहीं ये एल है नहीं ये एल है ना तो हम लोग इसको एल फोर लेम्प को क्या करेंगे सर्कल करेंगे बच्चो बताए ये कौन सा लेटर है P, P4, पैरोट, बच्चो देखो ये P है, नहीं, ये P है, नहीं, बच्चो ये P है, हाँ, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, ऐसे circle, same means क्या हुआ बच्चो, एक जैसा, बच्चो एक जैसे लेटर को क्या करना है, circle करना है, बच्चो बताए ये कौन सा लेटर है, C, बच्चो देखो यहाँ ये तीनों में कौन सा C है, ये है, नहीं, ये है, नहीं, बच्चो ये C है ना, C for card, बच्चो इसको हम लोग क्या करेंगे, circle करेंगे, बच्चो देखो ये कौन सा लेटर है, H, H for house, बच्चो देखो ये H है, नहीं, ये H है, नहीं यह अच्छ है बच्चो हाँ इसको हम लोग क्या करेंगे ऐसे circle करेंगे बच्चो नीचे में join the dots लिखा हुआ है ना यहाँ पर बच्चो क्या करना है पता है यह जो join दिया हुआ है ना इसको हम लोग क्या करना है मिलाना है join the dots मिन्स होता है बिंदू को मिलाव बच्चो बच्चों को होमबर सेम है इसी तरह से सुनदर से क्या करोगे होमबर बनाओगे लास बर करने के बाद क्या करोगे होमबर बनाओगे थाइंक यू